नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel money solution. जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो 2022 का जो साल है वो फिनिश होने वाला है। इस साल के अंदर हमने बहुत सारे जो लेसन है वो सीखे हैं, साथ में इधर बहुत सारे उतार चढ़ाव भी हमने देखे हैं। और इधर 2023 का जो साल है वो भी शुरू होने वाला है, जहां पर हम जो नई अपॉर्चुनिटी और नई बिगिनिंग को इधर देख रहे होंगे। साथ में आप लोग ये भी जानते हैं कि भैया जो फेस्टिवल सीजन है इधर स्टार्ट होने वाला है, जहां पर एक सही समय है और आप भी लोग ये जानते होंगे अपने business को इधर शुरू करने का, या फिर ऑलरेडी हमारा कोई business है तो उसको एक्सपेंड करने का। आज की डेट में अगर हमें अपना जो business स्टार्ट करना है या फिर अगर हमें अपना जो business बढ़ाना है तो उसके लिए हमें जो पैसे की रिक्वायरमेंट रहती है उसी के साथ हम अपने जो business को ग्रो कर सकते हैं। तो यानी पैसे का मतलब दोस्तों जो लोन की मैं इधर बात कर रहा हूँ, इधर हमारे इंडियन मार्केट में हमें वेरियस टाइप्स के लोन मिल जाएंगे, जिन लोनों के द्वारा हम अपने business को एक्सपेंड या business को नया शुरू कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जो जितने भी टाइप्स के जो बिजनेस लोन है, मेनली इधर मैं जो पांच टाइप के जो बिजनेस लोन है आपको इस वीडियो में पॉइंट बाय पॉइंट क्लियर करूंगा, ताकि आपको आपके business नया शुरू करने में या ऑलरेडी कोई business है उसको आगे बढ़ाने में मदद मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों तो बिजनेस लोन में हमारा जो फर्स्ट लोन आता है वो है वर्किंग कैपिटल लोन। जैसे कि इसके नाम में आप लोग देख रहे हो, जो इंटरप्राइजेज है अपने business को एक्सपेंड करने के लिए जो ये लोन लेते हैं, जिसमें जो है अपने जो business का कैश फ्लो है उसको एनहेंस करने के लिए, रॉ मटेरियल को परचेज करने के लिए, इन्वेंट्री या स्टॉक ऐड करने के लिए, स्टाफ की सैलरी पे करने के लिए, या जो नए स्टाफ हायरिंग है उनकी बेसिकली रिक्वायरमेंट को कम फुलफिल करने के लिए जो लोन लिया जाता है। वर्किंग कैपिटल लोन है एक शॉर्ट टर्म का लोन है, जिसका अगर हम टेनर की बात करते हैं तो 12 महीने तक का जो टाइम है बैंक द्वारा इस लोन को रीपेमेंट के लिए दिया जाता है। और इसकी एक खास बात क्या है कि ये कोलेटरल फ्री लोन है, यानी कि अगर बैंक से आप ये लोन लेते हैं तो आपको कोई भी सिक्योरिटी है वो बैंक को नहीं देनी पड़ेगी। फुली ये अनसिक्योर्ड लोन है और पूरी तरह से कोलेटरल फ्री लोन है। लेकिन इसमें जैसे ही आप ये एक शॉर्ट टर्म का लोन है, जब भी आप इसको लेते हैं जो इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है जो लॉन्ग टर्म के लोन रहते हैं उनसे स्लाइटली थोड़ा सा ज्यादा रहता है। दोस्तों हमारे लोन की जो नेक्स्ट कैटेगरी आ जाती है वो है टर्म लोन। टर्म लोन की जो रीपेमेंट है एक रेगुलर इंटरवल पर हमें करनी पड़ती है, जैसे कि हम ईएमआई पे करते हैं हर महीने बैंक की जो ईएमआई करते हैं, इसी तरह से जो टर्म लोन की रीपेमेंट करनी पड़ती है। टर्म लोन इधर आपको दो तरह के मिल जाते हैं, शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। इसके अंदर अगर हम बात करें टर्न, टर्नर की यानी टाइम की अगर बात करें 12 महीने से लेकर और जो 5 साल तक का हमें जो इस लोन का टाइम मिल जाता है, ये डिपेंड करता है कि जब भी आप बैंक से लोन लेते हैं आप उसमें जो टाइम ड्यूरेशन है कितना वो लेते हैं। लेकिन अमूमन इधर आपको 5 साल तक का जो टाइम मिल जाता है और यहाँ पर आप कोलेट्रल फ्री 1 करोड़ रुपए तक का टर्म लोन ले सकते हैं और आपके business की रिक्वायरमेंट को देखते हुए आप इस 1 करोड़ रुपए के अमाउंट को और भी बढ़वा सकते हैं। तो अगर आपको business के लिए रिक्वायरमेंट है तो टर्म लोन भी आप इजीली ले सकते हो, जिसमें भैया आपको 12 महीने से लेकर और 5 साल तक का टाइम मिल जाएगा और आपको दिए हुए समय पर मतलब एक रेगुलर इंटरवल के बाद जो रीपेमेंट है, जैसे हम ईएमआई पेमेंट करते हैं उस तरह से टर्म लोन में आपको पेमेंट करनी पड़ती है। दोस्तों हमारी जो लोन की नेक्स्ट कैटेगरी आ जाती है वो आ जाती है इक्विपमेंट फाइनेंसिंग या मशीनरी लोन। जैसे इसके नाम के अंदर ही आप देखा होगा, यदि किसी बोरोवर को अपनी जो मशीन्स है, नए इक्विपमेंट्स है, गैजेट्स है, अगर वो बाय करने हैं या ऑलरेडी उनके पास जो मशीनरी है उस इक्विपमेंट को अगर वो अपग्रेड करना चाहते हैं तो इस लोन को वो अवेल कर सकते हैं। ये लोन है मेनली रूप से जो लार्ज इंटरप्राइजेज है या जो इंटरप्राइजेज जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में काम करते हैं उनके द्वारा अवेल किया जाता है। और ये जो लोन रहता है, ये जो टैक्स बेनिफिट है इस लोन के अंदर वो भी अवेल कर सकते हैं। दोस्तों जो ये मशीनरी लोन है इसके अंदर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है या फिर जो टेनर है वो डिपेंड करता है भैया जो लोन देने वाला बैंक है वो कितना इंटरेस्ट ऑफ रेट पे या जो लोन का जो टेनर है कितना प्रोवाइड करता है, वो अलग-अलग बैंक के ऊपर इधर है डिपेंड करता है। दोस्तों बिजनेस लोन में जो हमारी नेक्स्ट कैटेगरी आ जाती है वो आ जाती है कैश एडवांस फॉर मर्चेंट। इसके अंदर होता क्या है कि जो लेंडर है वो एक लमसम अमाउंट है मर्चेंट को पेमेंट कर देता है। यह एक शॉर्ट टर्म का लोन रहता है। उसके बाद जो मर्चेंट है उसकी जो डेली की क्रेडिट कार्ड और जो डेबिट कार्ड की ट्रांजैक्शन को देखते हुए डेली उस हिसाब से जो लोन की अमाउंट है जो उन्होंने कैश एडवांस लिया है उसको रीपेमेंट कर सकता है और यह ईजिली अवेल भी हो सकता है। अगर आप भी अपने बिजनेस के लिए लोन ढूंढ रहे हैं तो जो ये कैश एडवांस फॉर मर्चेंट है ये भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, जिसमें आपकी जो क्रेडिट और डेबिट कार्ड की जो ट्रांजैक्शन है, यानी जो आपके बिजनेस में जो क्रेडिट और डेबिट कार्ड की जो ट्रांजैक्शन हुई है उसके हिसाब से जो डेली है आप इसमें जो कैश एडवांस की रीपेमेंट है वो कर सकते हैं और ये ईजिली अवेल हो जाता है। और एक शॉर्ट टर्म का जो लोन है बेस्ट ऑप्शन है मर्चेंट्स के लिए। तो बिजनेस लोन की जो हमारी नेक्स्ट कैटेगरी आ जाती है वो आ जाती है लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी। यदि आप कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, आपकी बिजनेस की रिक्वायरमेंट के लिए अगर आपको 20 लाख रुपए से ज्यादा का अमाउंट का अगर आप लोन चाहिए तो लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी मैं आप लोगों को सजेस्ट करना चाहूंगा, क्योंकि सबसे पहले तो यहाँ पर आपको 20 लाख रुपए से ज्यादा का अमाउंट है जो आपको लोन मिल जाता है। दूसरा यहाँ पर क्या है कि 5 साल से लेकर और 20 साल तक का लोन का टेनर मिल जाता है, यानी 5 साल से लेकर 20 साल तक आप लोन की रीपेमेंट कर, कर सकते हैं। लेकिन इस लोन को एलिजिबल होने के लिए आपको जो आपकी जो मॉर्गेज है वो आपको बैंक के पास है, यानी आपको प्रॉपर्टी बैंक के पास गिरवी रखनी पड़ेगी, उसको मॉर्गेज करना पड़ेगा, उसी के बाद आप इस लोन को अवेल कर सकते हो। आपके पास कोई भी मान के चलिए कमर्शियल है या फिर रेजिडेंशियल अगर कोई प्लॉट है या फिर कोई ज़मीन है, उसको आप मॉर्गेज करके बैंक के पास इस लोन को अवेल कर सकते हो। और साथ में दोस्तों आपकी जितनी भी प्रॉपर्टी रहेगी, जिस अमाउंट की रहेगी, अगर मान के चलिए आपकी 1 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है तो उसका 70% यानी कि 70 लाख तक जो आप जो लोन अगेंस्ट जो प्रॉपर्टी है ईजिली अवेल कर सकते हो। तो मैं आपको दोबारा से यही रिकमेंड करूंगा, अगर आपको भैया कोई बिजनेस शुरू करने के लिए या फिर बिजनेस चलाने के लिए अगर 20 लाख रुपए से ज़्यादा का अमाउंट चाहिए तो लोन अगेंस्ट जो प्रॉपर्टी है आपके लिए बेस्ट रहेगा। आपका क्या कमेंट है मुझे वो भी जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। तो फाइनली दोस्तों ये थे बिजनेस लोन के टाइप्स कि कौन कौन से जो बिजनेस लोन है हम इजीली अवेल कर सकते हो। तो मैं आपसे यही काइंडली रिक्वेस्ट करूंगा या फिर सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप बिजनेस लोन अवेल करते हो तो सबसे पहले ये आप जरूर चेक कर लीजिएगा कि भैया आपको जो कितनी जो बिजनेस लोन की रिक्वायरमेंट है, कैपेसिटी के हिसाब से आप लोन अवेल कीजिए। और अगर आपको बिजनेस लोन चाहिए, अगर आप बिजनेस लोन लेना चाहते हैं तो मैं आपको प्रेफर जो पर्सनली है इधर रिकमेंड करना चाहूँगा, पर्सनली आपको बताना चाहूँगा, कि भैया Piramal Finance के ऊपर जाकर आप जो अपना अप्रोप्रिएट जो बिजनेस लोन है, आपकी जो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट है, आपका उधर पूरी तरह से जो फाइनेंशियल सोल्यूशन आपको Piramal Finance पर मिल जाएगा। किसी भी तरह का जो आपको बिजनेस के लिए लोन चाहिए, आपके नेचर के हिसाब से, आपके बिजनेस के एक्सपेंशन के हिसाब से और अवेलेबिलिटी बजट के हिसाब से आप ईजिली वे में इधर Piramal Finance से बिजनेस लोन है वो ले सकते हैं। इनके दोस्तों जो अल्टीमेट जो फाइनेंशियल एडवाइजर है वो भी इनके डोमेन में वो आपको पूरी तरह से एडवाइस भी करेंगे आपके बिजनेस लोन से रिलेटेड, जिस भी तरह का आपको बिजनेस लोन चाहिए। और मात्र एक क्लिक के ऊपर भैया आप लोग जो है बिजनेस लोन अवेल कर सकते हो। दोस्तों अगर आप Piramal Finance के द्वारा बिजनेस लोन अवेल करना चाहते हैं, पूरी डिटेल जानना चाहते हैं कैसे मिलेगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट चाहिए, तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। साथ में आप इधर जो वेबसाइट है वो भी आप लोग इधर स्क्रीन पर देख रहे होंगे। Piramal Finance के द्वारा आप अपने बिजनेस लोन की जो जर्नी है आज ही स्टार्ट कीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। फिर भी अगर आपको कोई कमेंट रहता है Piramal Finance के बारे में या फिर बिजनेस लोन के बारे में, मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।